नमस्कार बच्चों, जैसा कि हमने पहले अध्याय में पढ़ा था अलंकार, मैं सविता देवी, राजकीय इंटर कॉलेज नोएडा, गौतम बुद्ध नगर। आज हम पढ़ेंगे हिंदी के अंतर्गत अलंकार का दूसरा भाग। अलंकार काव्य सौंदर्य के तत्व हैं। काव्य सौंदर्य के तत्व के विषय में मैंने आपको पहले भी बताया था। वह तत्व जो किसी काव्य की शोभा या सुंदरता को बढ़ाने में सहायक होते हैं, वो काव्य सौंदर्य के तत्व कहलाते हैं। आपके पाठ्यक्रम में हम तीन प्रकार के तत्व पढ़ेंगे, रस, छंद, अलंकार, जिसमें हम अलंकार का आज दूसरा भाग पढ़ रहे हैं। बच्चों, अलंकार के अर्थ और परिभाषा भी मैंने आपको बताई थी। अलंकार का अर्थ और परिभाषा में अलंकार आभूषण होते हैं जो काव्य की शोभा बढ़ाने में सहायक होते हैं। अलंकार के भेद भी हमने पढ़ा था। अलंकार दो प्रकार के होते हैं, दोनों प्रकार के अलंकार, शब्दालंकार और अर्थालंकार। जहाँ शब्द के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ शब्दालंकार होता है, और जहाँ अर्थ के माध्यम से काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ अर्थालंकार होता है। शब्दालंकार के तीन प्रकार हमने पढ़े, अनुप्रास, यमक और श्लेष। और अर्थालंकार के पिछले अध्याय में या पिछले भाग में हमने तीन प्रकार पढ़े थे, उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक। आज हम पढ़ेंगे कुछ अन्य प्रकार जो आपके पाठ्यक्रम में शामिल किए गए हैं। चलिए देखते हैं बच्चों, उन्हीं में से पहला एक प्रकार अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति अलंकार पहले भी आपने अध्ययन किया होगा इसका। आज हम अतिशयोक्ति अलंकार के विषय में फिर बताएंगे। अतिशयोक्ति अलंकार बच्चों वह होता है जहां पर हम किसी तत्व का बहुत ही बढ़ा चढ़ा कर वर्णन करते हैं। तत्व बहुत छोटा, लेकिन हम उसका इतना बढ़ा चढ़ा कर वर्णन कर देते हैं कि वह बात हमें असंभव सी प्रतीत होती है। अब असंभव तत्व का अगर हम बढ़ा चढ़ा कर वर्णन करते हैं, उसी को हम अतिशयोक्ति अलंकार कहते हैं। परिभाषा के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, अतिशयोक्ति अलंकार जब किसी वस्तु, व्यक्ति आदि का वर्णन बहुत बढ़ा चढ़ाकर किया जाए, ठीक है, तब वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है। इस अलंकार में नामुमकिन या असंभव तत्व को का वर्णन जो है, तत्वों का वर्णन किया जाता है। उन तत्वों को जो है बहुत बढ़ा चढ़ाकर बोला जाता है। उदाहरण देखेंगे हम। अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण, हनुमान की पूंछ में लगे न पाई आग, लंका सिगरी जल गई, गए निशाचर भाग। यहाँ पर आप देख रहे होंगे हनुमान की पूंछ में अब तक क्या है, आग भी नहीं लग पाई। जब लंका दहन की प्रक्रिया चल रही थी तो हनुमान के पूंछ में लपेट करके कपड़ा आग जलाने का प्रयास किया जा रहा था। और क्या हुआ, कवि कह रहा है कि हनुमान की पूंछ में अब तक आग भी नहीं लगी और क्या हो गया, लंका सिगरी, सारी लंका धधक उठी, जल गई और गए निशाचर भाग। और सारे निशाचर राक्षस राक्षसनियां जितने भी हैं वो डर करके भाग गए। ऐसा संभव तो नहीं, अभी तक आग भी नहीं लगी और इतना प्रलयंकारी उसका स्वरूप दिखा दिया गया। तो यहाँ पर इसलिए अतिशयोक्ति अलंकार है क्योंकि इसका बहुत बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है। स्पष्टीकरण में हम देख लेंगे। ऊपर दिए गए उदाहरण में कहा गया है कि अभी हनुमान की पूंछ में आग लगाने से पहले ही पूरी लंका जलकर राख हो गई और सारे राक्षस भाग खड़े हुए। यह बात बिल्कुल असंभव है एवं लोक सीमा से बढ़कर वर्णन किया गया है, अतः यह उदाहरण अतिशयोक्ति अलंकार के अंतर्गत आएगा। ठीक है बच्चों, एक और एग्जाम्पल से हम देखेंगे। ये एग्जाम्पल अगर दोनों में से आपको जो एग्जाम्पल आसान लगे आप उसे आसानी से याद कर लीजिएगा। ठीक है, आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। ठीक है, आगे नदियां पड़ी है, चेतक को लेकर के महाराणा प्रताप भाग रहे हैं और राणा ने क्या किया, उनका घोड़ा नदी के पास आकर खड़ा हो गया और राणा चिंता में है कि कैसे हम नदी को पार करेंगे, और तब तक जो है चेतक उस नदी के उस पार चला गया। असंभव सी बात है, नदी को घोड़ा कैसे पार करेगा, लेकिन यहाँ पे उनके तेजस्वी रूप का, घोड़े के पराक्रम का बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया गया है, इसलिए यहाँ पर बच्चों अतिशयोक्ति अलंकार है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगले प्रकार के विषय में, प्रतीप अलंकार। बच्चों प्रतीप अलंकार आपके लिए एक नया अलंकार है, इससे पहले कि कक्षाओं में आपने इसका अध्ययन नहीं किया होगा। ठीक है, ये एक नया अलंकार जिसके विषय में हम पढ़ेंगे। प्रतीप अलंकार उपमा अलंकार का एकदम उल्टा होता है। जैसे आपने छंद में पढ़ा है दोहा सोठा, ठीक है, सोठा दोहे का बिल्कुल उल्टा होता है, उसी प्रकार उपमा अलंकार और प्रतीप अलंकार दोनों एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत होते हैं। हम पहले देखेंगे उपमा अलंकार को समझेंगे, फिर प्रतीप अलंकार को समझेंगे तो हम आसानी से समझ पाएंगे। उपमा अलंकार जहां उपमेय में से उपमान की तुलना की जाए, ठीक है, उपमेय की तुलना उपमान से की जाए, ठीक है, वहां पर उपमा अलंकार होता है। लेकिन प्रतीप अलंकार में क्या होता है, देखिए प्रतीप का अर्थ होता है उल्टा या विपरीत, ठीक। यह उपमा अलंकार के विपरीत होता है क्योंकि इस अलंकार में उपमान को लज्जित ठीक है, उपमान को कम आंका जाता है और उपमेय को ज़्यादा या श्रेष्ठ दिखाने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, उपमेय की तुलना उपमान से उपमा अलंकार में होती है, लेकिन प्रतीप अलंकार में उपमान की तुलना उपमेय से। ठीक है, उपमेय श्रेष्ठ है। ठीक है, तुलना करने लायक कौन है? उपमेय। ठीक, मतलब उपमेय से तुलना की जाएगी उपमान की। ठीक है, तो उपमेय की श्रेष्ठता दर्शाई गई है। एक एग्जाम्पल से समझेंगे हम। प्रतीप अलंकार का उदाहरण देखिए। उस तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े। ठीक है, यहाँ पर उपमान कौन है? देवदार, और तपस्वी कौन है? उपमेय। ठीक है, उपमा अलंकार में होता तो क्या होता? तपस्वी की तुलना देवदार से की जाती, लेकिन यहाँ किससे की गई है? उस तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े, देवदार की तुलना तपस्वी से की गई है, जस्ट उल्टा। ठीक है, उपमा अलंकार में तपस्वी की तुलना देवदार से, लेकिन प्रतीप अलंकार में देवदारों की तुलना तपस्वी के से की गई है, अर्थात देवदार से लंबे। ठीक है, तपस्वी से लंबे देवदार जो लंबे हैं वृक्ष, वो कैसे दिख रहे हैं? तपस्वी के समान लंबे दिख रहे हैं। बच्चों समझने का प्रयास किया होगा आपने। ठीक है, उपमा अलंकार और प्रतीप अलंकार को स्पष्टीकरण में देखेंगे। प्रसिद्ध उपमान देवदार को उपमेय और उपमान तपस्वी को उपमान बताकर उपमान को तुच्छ और उपमेय को श्रेष्ठ बताया गया है, इसलिए यहाँ पर प्रतीप अलंकार है। एक बहुत साधारण से एग्जाम्पल हम देख लेंगे और दूसरा अगर आप समझ ना पाए हो तो इससे भी आप समझ लेंगे। चंद्रमा सीता के मुख के समान सुंदर है। उपमा में हम पढ़ते हैं सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है, लेकिन अब हम यहाँ पर क्या उल्टा कर रहे हैं कि चंद्रमा सीता के मुख के समान है। सीता का मुख उपमेय था, उपमान से तुलना हम उपमा में देते हैं, प्रतीप में ठीक है हम तुलना कर रहे हैं उपमान से उपमेय की। ठीक है, चलो प्रतीप अलंकार समझ पाए होंगे बच्चों। इसके आगे हम देखेंगे भ्रांतिमान अलंकार। यह अलंकार भी आपके लिए एक नया अलंकार है जो आपने इससे पहले नहीं पढ़ा होगा। भ्रांति क्या होती है, भ्रम क्या होता है? हम किसी वस्तु को देखते हैं, ठीक, और उस वस्तु को देखने के बाद परिभाषा से देखेंगे हम, जब हमें भ्रम या धोखा हो जाए, जहां उपमेय को भ्रम धोखे के कारण उपमान समझ लिया जाता है, ठीक है, वहां भ्रांतिमान अलंकार होता है। ठीक है, धोखे के कारण हम उसको उपमान समझ बैठे। एक साधारण सा बहुत आसानी आसान सा एग्जाम्पल हम देखेंगे कि जैसे कोई रस्सी पड़ी है और भ्रमवश हमने उसको सांप समझ लिया, ठीक है, तो यहाँ पे लेकिन भ्रांतिमान अलंकार में क्या होता है बच्चों, भ्रमवश हमने समझ लिया, पर बाद में हम यह निश्चित हो जाता है हमें कि वह सांप नहीं रस्सी है। थोड़ी देर के लिए भ्रम होता है पर वह भ्रम थोड़ी देर बाद समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे नाक, उदाहरण, नाक का मोती अधर की कांति से, बीज दाड़िम का समझकर भ्रांति से, देख कर सहसा हुआ सुख मौन है, सोचता है अन्य शुक यहाँ कौन है। ठीक है, नाक का मोती अधर की कांति से, होठों की कांति से, होठों की लालिमा से जो सफ़ेद रंग के दांत हैं वो लालिमा से युक्त हो गए हैं, और जो नाक है बच्चों उसको तोते के समान माना गया है। ठीक है, तोता माना गया है। तो वह तोता जो है अधर की कांति से युक्त जो दांत हैं उसके दाड़िम के समान, अनार के दानों के समान लाल लाल दिखाई दे रहे हैं। तो क्या हो गया यहाँ पे, तोते को भ्रम हो गया कि वह दांत है या अनार के दाने। इस भ्रम के कारण वह समझ नहीं पा रहा कि वास्तव में वह क्या है, अनिश्चितता है। लेकिन थोड़ी देर देखने के बाद तोते का भ्रम समाप्त हो जाता है और वह समझ लेता है कि यह दाने नहीं है बल्कि अधर की कांति से, लालिमा से युक्त जो है अनार के दाने हैं। ठीक है, देखिए उपरोक्त पंक्ति में नाक में तोते का, दंत पंक्ति में अनार के दाने का भ्रम हुआ है, इसलिए यहाँ भ्रांतिमान अलंकार है। भ्रांतिमान अलंकार का एक और उदाहरण हम देखेंगे। बादल काले काले केशों को देखा निराले। ठीक है, बादल काले काले केशों को देखा निराले। ठीक है, केश को देखकर इतने घने लंबे केश हैं कि उनको देखकर दूर से भ्रम हो रहा है कि वह काले काले रंग के बादल हैं। तो भ्रम है, थोड़ी देर बाद थोड़ा पास जाके हम देखते हैं तो वह जो अनिश्चितता बनी रहती है भ्रम की, वह समाप्त हो जाती है और हमें पता चल जाता है कि यह वह तत्व नहीं है जिसका हम आभास कर रहे थे। भ्रांतिमान अलंकार के बाद बच्चों संदेह अलंकार आपके लिए एक नया अलंकार है। कक्षा बारह में आप संदेह अलंकार से परिचित होंगे। संदेह अलंकार से पहले हमने भ्रांतिमान अलंकार पढ़ा था। बहुत सारे बच्चों को यह कंफ्यूजन होता है कि संदेह और भ्रांतिमान अलंकार दोनों पढ़ने में, समझने में एक जैसे होते हैं, कैसे पता करें कि यह भ्रांतिमान है और यह संदेह अलंकार है। ठीक है, तो पहले हम संदेह अलंकार की परिभाषा, उदाहरण पढ़ेंगे। अंत में मैं संदेह अलंकार के बाद बताऊंगी आपको कि भ्रांतिमान और संदेह अलंकार को आप कैसे अलग-अलग पहचान सकते हैं। ठीक है, तो देखिए संदेह अलंकार की हम परिभाषा देखते हैं पहले बच्चों। जब उपमेय में उपमान का संशय हो, शक, संशय, ठीक है, जहां रूप, रंग, गुण और समानता के कारण किसी वस्तु को देखकर यह निश्चित ही ना हो कि वह वस्तु है ठीक है, जो हम सोच रहे हैं या जो हम देख रहे हैं, तो यह और यह संदेह अंत तक बना रहता है, ठीक है। हम जो संदेह करते हैं वह संदेह अंत तक बना रहता है, वहाँ पर संदेह अलंकार होता है। संदेह अलंकार का एक उदाहरण हम देखेंगे। संदेह अलंकार में बच्चों भ्रम अंत तक बना रहता है, ठीक है। जैसे हमने एक रस्सी देखी और रस्सी को देख करके हमने ये सोचा सांप है दूर से। भ्रांतिमान अलंकार में संदेह समाप्त हो जाता है, निश्चित हो जाता है कि यह रस्सी है, सांप नहीं है। लेकिन संदेह अलंकार में बच्चों यह निश्चितता समाप्त ही नहीं होती, आपका जो संशय है वह समाप्त नहीं होता, अंत तक बना रहता है कि यह सांप ही है और अंत तक आप भाग जाते हैं वहाँ से यह सोचकर कि सांप है और बाहर भी जाकर आप यही बताते हैं कि यह सांप ही था, रस्सी नहीं थी, यहाँ पे मैंने सांप ही देखा था, वो निश्चितता आपकी समाप्त नहीं होती है, ठीक है। तो एक उदाहरण हम देखेंगे, देखिए, वन देवी समझूं तो वह होती है भोली भाली, ठीक है, वन देवी समझूं तो वह होती है भोली भाली, तुम ही बताओ अंत कौन तुम, हे रमणी रहस्य वाली, ठीक है। रहस्य बना हुआ है, समाप्त नहीं हुआ है। ए, ये एग्जाम्पल लिया गया है बच्चों, यह उदाहरण लिया गया है उस समय जब शूर्पणखा राम और लक्ष्मण का संवाद हो रहा होता है और लक्ष्मण शूर्पणखा से संवाद करती है, विवाह का प्रस्ताव देती है, तो लक्ष्मण कहते हैं यह पंक्ति, ठीक है। प्रस्तुत पद में रूप परिवर्तिता, रूप बदलकर जब शूर्पणखा उनके आश्रम में पहुंचती है तो देखकर लक्ष्मण जी यह निर्णय नहीं कर पा रहे हैं कि वह किसी मानव की स्त्री है अथवा किसी दानव की स्त्री है, ठीक है, अथवा कोई वन देवी है, कौन है, यहाँ रहस्य बना हुआ है, रहस्य उद्घाटन नहीं हो पा रहा है, ठीक। तथा अंत की भी अनिर्णय की स्थिति बनी हुई है, अतः यहाँ पर संदेह अलंकार है। एक बहुत ही सुना हुआ उदाहरण हम यहाँ पर प्रस्तुत कर रहे हैं बच्चों, ताकि आप उसे बहुत आसानी से याद कर पाएं। देखिए, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है, ठीक है। अर्थात जब द्रौपदी राज्य सभा में जो है द्रौपदी का वस्त्रहरण होता है तो उस समय जो है द्रौपदी और साड़ी को देख करके स्त्री और साड़ी का जो गट्ठर बना हुआ है उस गट्ठर के बीच में यह समझ में नहीं आ रहा है कि वह स्त्री है या साड़ी का ढेर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर भी अनिश्चितता की स्थिति बनी हुई है, निश्चित नहीं हो पा रहा है, इसलिए यहाँ पर संदेह अलंकार है, ठीक है। तो बच्चों आप भली भांति समझ पाए होंगे संदेह और भ्रांतिमान अलंकार में अंतर क्या है। संदेह अलंकार में निश्चितता समाप्त नहीं होती, संशय शक समाप्त नहीं होता। भ्रांतिमान अलंकार में संशय थोड़ी देर के लिए होता है, उसके बाद वह समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो भ्रांतिमान और संदेह अलंकार आपके पाठ्यक्रम में बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों, परीक्षा के दृष्टिकोण से भी आप इसे ज़रूर याद करिएगा और अच्छे से याद करिएगा। अब आते हैं बच्चों दृष्टांत अलंकार। दृष्टांत का तात्पर्य पहले मैं आपको बता दूं, अर्थ क्या है दृष्टांत का। दृष्टांत का अर्थ होता है उदाहरण। जब हम अपनी बात किसी को उदाहरण के माध्यम से समझाने का प्रयास करते हैं तो उसे दृष्टांत अलंकार कहते हैं। ठीक है, दृष्टांत अलंकार में हम देखेंगे बच्चों, दृष्टांत अलंकार की परिभाषा हम देखेंगे पहले। काव्य में जहां एक ही भाव या आशय की दो बातें कही जाएं वहां दृष्टांत अलंकार होता है। दो बातें कही जा रही हैं, दो अलग-अलग बातें, लेकिन कहने का भाव एक ही है। दो उदाहरण के माध्यम से समझाया जा रहा है, दो अलग-अलग तत्व हैं, ठीक है, लेकिन भाव एक ही है। ठीक है, उदाहरण में हम देखेंगे, उदाहरण के माध्यम से हम समझ पाएंगे। पहले हम परिभाषा देख लेते हैं। दृष्टांत अलंकार में उपमेय और उपमान में बिंब प्रतिबिंब अर्थात परछाई का, परछाई जैसे, ठीक है, भाव होता है, समानता पाई जाती है। इसमें वाचक शब्द का प्रयोग नहीं होता। उपमा अलंकार में होता है वाचक शब्द का प्रयोग, इसमें समानता के लिए वाचक शब्द का प्रयोग नहीं होता। कहने का तात्पर्य यह है बच्चों कि उपमेय और उपमान में बिंब प्रतिबिंब भाव, जैसे हमारा शरीर और शरीर की परछाई दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन शरीर से जुड़ा हुआ है। ठीक है, है दोनों तत्व अलग, लेकिन फिर भी दोनों में समानता है, क्योंकि शरीर की परछाई शरीर जितनी, शरीर जैसी ही होगी। ठीक है, तो यहाँ पे बिंब प्रतिबिंब भाव दर्शाया गया है उपमेय और उपमान में। एक उदाहरण के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजे डारी, जहां काम आवे सुई कहा करे तलवारी। ठीक है, रहीमन देख बड़ेन को, एग्जाम्पल में, उदाहरण में कहा गया है कि बड़ी चीज़ों को देखकर, महत्वपूर्ण चीज़ों को देख करके छोटी चीज़ों को कम नहीं आंकना चाहिए, उसके मूल्य को समाप्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ बड़ा काम आवे, जहाँ तलवार काम करेगी वहाँ सुई काम नहीं करेगी, और जहाँ सुई काम करेगी वहाँ तलवार काम नहीं करेगी। दोनों का अपना अपना महत्व है। तो दो यहाँ पर उदाहरण के माध्यम से समझाया गया है। ठीक है, क्या कहा गया है कि किसी बड़े व्यक्ति को देखकर, किसी अमीर व्यक्ति को देखकर गरीब व्यक्ति का मूल्य कम नहीं हो सकता, क्योंकि वह अपनी जगह महत्व रखता है और वह अपनी जगह महत्व रखता है। ठीक है, तो यहाँ पे भी तलवार और सुई के माध्यम से उनको जोड़ करके हमें व्यवहारिकता, समाज की एक व्यवहारिकता के विषय में बताया गया है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। स्पष्टीकरण में देखेंगे बच्चों हम, उन उक्त पंक्तियों में तलवार और सुई में बिंब प्रतिबिंब भाव दर्शाया गया है। बड़ी वस्तु को देखकर छोटी चीज को कम नहीं आंकना चाहिए। जहां सुई काम आती है वहां तलवार काम नहीं आ सकता। इसलिए हमें सुई और तलवार की भांति ही समाज में मनुष्य के मूल्य को भी आंकना चाहिए। तो ये एक उदाहरण के माध्यम से समझाया गया। एक बहुत ही आसान उदाहरण हम देखेंगे जो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा। कक्षा छः सात आठ में कहीं पर हिंदी में विषय में आपने ये उदाहरण ज़रूर पढ़ा होगा या किसी के मुख से आपने ये उदाहरण ज़रूर सुना होगा, ठीक है। देखिए, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर परत निशान। अभ्यास करते करते क्या होगा, यहाँ पे बताया गया है जड़मति होत सुजान, ठीक है, जो जड़ बुद्धि है, मूर्ख है, वह भी क्या हो जाएगा, तेज हो जाएगा, उसका उसका मस्तिष्क प्रखर हो जाएगा, उसकी बुद्धि प्रखर हो जाएगी। उसी प्रकार जिस प्रकार रस्सी के बार बार आने जाने से इतने कठोर पत्थर पर, जड़ समान पत्थर पर भी निशान पड़ जाते हैं, उसी प्रकार यहाँ पे बार बार अभ्यास करने से हम अपने बुद्धि को, अपने मस्तिष्क को प्रखर या तेज बना सकते हैं। तो बच्चों, आप, मैं उम्मीद करूँगी कि आप ज़रूर अभ्यास करेंगे और बार-बार अभ्यास करेंगे, ठीक है। दृष्टांत अलंकार के बाद हम देखेंगे अनन्वय अलंकार। आपके पाठ्यक्रम का यह अंतिम अलंकार है बच्चों, जिसके विषय में हम पढ़ेंगे। इसके बाद हम पाठ का अभ्यास करेंगे, जो हमने पढ़ा उसका हम अभ्यास करेंगे। देखिए अनन्वय अलंकार क्या होता है, इसकी परिभाषा और उदाहरण। अनन्वय अलंकार, जब काव्य में उपमेय की समता में कोई उपमान ही ना आए, उपमेय जिसकी हम तुलना कर रहे हैं, उपमान जिससे हम तुलना कर रहे हैं, जब उपमेय की तुलना में कोई उपमान ही ना बचा हो, किसी से हम उसकी बराबरी ही नहीं कर सकते, तो वह अतुलनीय हो जाता है, उसकी तुलना नहीं हो पा रही और कहा जाता है कि उसके समान वही है, कोई दूसरा है ही नहीं, ठीक, तो वह अनन्वय अलंकार होता है, ठीक है। तुलना हो तो रही है लेकिन स्वयं से कोई दूसरा उसकी बराबरी नहीं कर सकता। उपमा अलंकार में क्या होता है, तुलना किसी दूसरे से होती है, पर अनन्वय में ऐसा नहीं है, तुलना स्वयं से हो रही है, अर्थात स्वयं के जैसे वह स्वयं है, दूसरा वैसा कोई है ही नहीं इस संसार में, ठीक। एक उदाहरण के माध्यम से बच्चों समझेंगे। राम से राम, सिया सी सिया, सिरमौर बिरंची विचारी सांवरे, ठीक है, राम के समान सिर्फ राम है और दूसरा उनके बराबरी करने वाला कोई नहीं है। प्रभु राम के समान दूसरा कोई इस संसार में उपमान है ही नहीं, और सीता के समान सिर्फ सीता ही है, सीता माता ही है, उनकी उपमा किसी से हो ही नहीं सकती। ठीक है, उक्त पंक्ति में राम और सीता के समान स्वयं राम और सीता हैं, अर्थात उनकी उपमा किसी से नहीं की गई, यहाँ उपमेय को ही उपमान मान लिया गया है, अतः यहाँ पर अनन्वय अलंकार है। एक और उदाहरण देखेंगे बच्चों, नागर नंद किशोर से नागर नंद किशोर, ठीक है, नागर नंद किशोर से नागर नंद किशोर, कोई और तुल-, तुलना करने लायक है ही नहीं, इसलिए भगवान कृष्ण की तुलना स्वयं भगवान कृष्ण की सुंदरता से ही की गई है। बच्चों, यहाँ पर आपका कक्षा बारह का अलंकार का प्रकरण समाप्त होता है और इसी के साथ हम इसके अभ्यास से संबंधित कुछ प्रश्न करेंगे, यह समझने के लिए कि हमने भली प्रकार से अलंकार पढ़ा या नहीं। ठीक है, देखिए अभ्यास कार्य में आपको दिया गया है उपमा अलंकार की परिभाषा और उदाहरण। कुछ प्रश्न ऐसे बच्चों जो परीक्षा में बार-बार आते हैं और पाठ्यक्रम के अंतर्गत ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, परीक्षा के दृष्टिकोण से भी बहुत महत्वपूर्ण है। मैं इन्हें आपको ज़रूर कहूँगी कि इन्हें ज़रूर याद करिएगा। ठीक है, कौन-कौन से हैं देख लीजिए प्रश्न। भ्रांतिमान अलंकार की परिभाषा और उदाहरण, ये नया अलंकार जो आपने इस कक्षा में पढ़ा, इसकी परिभाषा और उदाहरण, और साथ ही संदेह और भ्रांतिमान अलंकार में आपको अंतर पता होना चाहिए। श्लेष अलंकार की परिभाषा और उदाहरण लिखिएगा अभ्यास कार्य में आप। निम्नलिखित पंक्तियों में बच्चों आपको अलंकार पहचानना है। मैंने पढ़ाते पढ़ाते बहुत सारे अलंकारों की पहचान आपको बताई, तो आपको पहचानना भी है कि ऊंचे घोर मंदिर में के अंदर रहनवारी, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहाती है, इसमें कौन सा अलंकार है। सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप पड़्यो प्रभात, इसमें कौन सा अलंकार है बच्चों। और अंतिम, आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार, इसमें कौन सा अलंकार है, आप इसे भी पहचान कर अभ्यास कार्य में करेंगे। अब हम देखेंगे अलंकारों का एक संक्षिप्त परिचय। हमने जितने अलंकार पढ़े उनको एक दृष्टि में हम देखेंगे जल्दी जल्दी कि हमें वो एकदम छोटी-छोटी परिभाषा के माध्यम से तुरंत याद हो जाएं, क्योंकि जब तक बच्चों आपको परिभाषा याद नहीं होगी तब तक आप अलंकार पहचान नहीं पाएंगे। और अलंकार की पहचान के लिए आपका परिभाषा को याद करना बहुत महत्वपूर्ण है। एक एक लाइन में हम इनकी परिभाषा को स्वमूल्यांकन में देखेंगे। ठीक, जहां वर्णों की आवृत्ति बार-बार हो, इसका उत्तर आप लिखेंगे स्वयं।
जहाँ दो शब्द हों और दोनों के भिन्न भिन्न अर्थ हों, जहाँ एक शब्द के कई सारे अर्थ निकले, चिपके हुए अर्थ हों, जहाँ उपमेय में उपमान की समानता दर्शाई जाए, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना या कल्पना दर्शाई जाए, जहाँ उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप कर दिया जाए, जहाँ किसी वस्तु का बहुत बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाए, जहाँ उपमेय में उपमान की अनिश्चितता हो, संदेह का निवारण ना हो, अनिश्चितता बनी रहे, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? जहाँ उपमेय में उपमान के भ्रम की स्थिति बनी रहे, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? और जहाँ उपमेय और उपमान की, उपमेय की कोई तुलना ही ना हो, ठीक है, बराबरी ही ना हो, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? इन अलंकारों को आप एक एक लाइन में समझ पाए होंगे बच्चों, आसानी से इनकी परिभाषा भी आपको याद हो जाएगी। इसी के साथ बच्चों हम आज का प्रकरण यहीं समाप्त करते हैं। मैं आशा करती हूँ आपको ये प्रकरण बहुत भलीभांति समझ में आया होगा और आप इसका इसी तरीके से प्रयास करते रहिए। पाठ्यक्रम में बहुत महत्वपूर्ण अंश है अलंकार, काव्य सौंदर्य के तत्वों में बहुत महत्वपूर्ण है अलंकार, और आगे भी भविष्य में यदि कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम आप देते हैं तो भी अलंकार बहुत महत्वपूर्ण है बच्चों। वहाँ पे आपको अलंकार की पहचान के लिए परेशान होना पड़ता है। यदि आप इस तरीके से पढ़ेंगे, मन लगाकर पढ़ेंगे, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अलंकार बहुत आसानी से समझ पाएंगे। भविष्य में कभी आपको अलंकार भूलेगा नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद। आज का प्रकरण यहीं समाप्त करते हैं।